हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। तो कुछ इस तरीके से मैं आज आपको machine दिखा रही हूँ। जो ये इस तरीके की machine होती है हमारे पास, तो उसे हमने जो इसे लकड़ के बॉक्से में आती है तो उसके साथ तो सामान रखने के लिए बॉक्सा बना होता है। तो इस तरीके से जो फ्रेम के ऊपर हम machine को रखते हैं और पैर से चलाते हैं तो उसके लिए हमें कहीं भी जगह नहीं होती है सामान रखने के लिए, जैसे कि रेल वगैरह होती है तो उसे हम रखने के लिए आपको बताएंगे कि इस वाली machine के फ्रेम में भी आप रख सकते हैं। उसके लिए भी जगह होती है, बट हमें उसके लिए पता नहीं होता है। कई लोगों को शायद पता नहीं होगा कि जैसे में कहाँ पे आप सामान रख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से होती है जब पूरी, जहाँ से आप चाहे तो इसमें मोटर भी लगा सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप पैर की हेल्प से इसे चला सकते हैं। तो इसमें भी जगह बनी हुई होती है, जो शायद खुफिया जगह है, आपको ना ही मालूम हो, तो कई लोगों को शायद नहीं पता होगा इसके बारे में। तो कुछ इस तरीके से आइए आप जहाँ से जो नीचे इस तरीके की फट्टी बनी होती है, तो इसमें क्या होता है कि जहाँ से आप इस फट्टी में काफ़ी सारा सामान रख सकते हो, जैसे कि कोई चाक वगैरह या फिर आप रील जो जिसमें इस्तेमाल करते हैं, सुई धागा कुछ भी इसमें रख सकते हैं। काफ़ी सामान इसमें आ जाएगा। ये वो काफ़ी लंबी भी है, इसमें लेंथ इसकी बहुत ज़्यादा है और सामान भी इसमें काफ़ी सारा आ जाता है। तो ये सामान रखने के लिए सबसे बेस्ट जगह है, जहाँ से आपको कोई भी सामान ऊपर से दिखाई भी नहीं देगा और आप इसे आसानी से जहाँ से उठा सकते हैं और रख सकते हैं। तो जहाँ से एक और दूसरा जो इसमें टिप है वो ये है कि जहाँ से हमने कई बार जहाँ से ऊपर नीचे होती रहती है machine हमारी, तो उसके लिए हमें जहाँ तो हम कोई गत्ता वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो इसको हमें पता नहीं होता है कि उसे सही कैसे करना है। तो इसके लिए आपको जहाँ से कुछ इस तरीके के टायर लगे होते हैं इसमें गोल, जो जिसमें नट वगैरह होते हैं, जो बिल्कुल कसे होते हैं, इसके साथ ये स्टच होते हैं। तो कुछ आपको क्या करना है इसमें, अगर आपकी पैर ऊपर नीचे है तो जो आप जगह जिस वाला पैर है वो ऊपर है तो आप उसको कुछ इस तरीके से थोड़ा ढीला कर सकते हैं और दूसरी साइड वाला जो इसका पैर है उसको थोड़ा सा टाइट कर सकते हैं। तो ऐसा करने से आपकी machine है जो प्रॉपर सही रहेगी और कहीं से भी आगे या पीछे नहीं होगी, ऊपर नीचे नहीं होगी, हिलेगी नहीं, एक थां पे एक जगह पे बिल्कुल ही सही रहेगी। तो इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं, इसको मामूली सा ढीला कर सकते हैं इस नट को, आसानी से हो जाएगा बिना किसी भी प्लास पेचकस वगैरह की हेल्प से। सो मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए thank you.